नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Anil Kumar Karki, हिंदी विभाग से। और आज हम उत्तराखंड के लोक साहित्य विषय के अंतर्गत इकाई तीन पर बात करने जा रहे हैं। लोक साहित्य संरक्षण की समस्याएँ और समाधान इसका विषय है। तो जब हम लोक साहित्य की बात करते हैं तो पहला सवाल यह आता है कि संरक्षण की ज़रूरत हमें क्यों है? तो इसी पर बात कर लेते हैं। सुदूर जो पिछड़ी जातियाँ हैं, आदिवासी समूह है या जो परिधि के लोग हैं, उनकी जो मौखिक परंपराएँ हैं वो उनके लिखित रूप में नहीं है और उनके पास अभी भी मौजूद है। उसको किसी न किसी तरह से उसका एक तरह से लिप्यांतरण करना आवश्यक है, क्योंकि उनका इतिहास उनकी मौखिक परंपराओं में मौजूद है, जो समाज अध्ययन के लिए, साहित्य अध्ययन के लिए एक महत्वपूर्ण संसाधन हो सकता है। और दूसरा जो मेन मुद्दा है वो ये है कि यह अपना जो मूल स्वरूप है उनका, उसे खोते जा रहे हैं। उसके बहुत सारे कारण हैं। पलायन जब हो जाता है तो एक तरह से संस्कृतियों में भी बदलाव होने लगते हैं। रोज़गार एक मुख्य समस्या है। तो रोज़गार के लिए जो लोग बाहर जाते हैं वो फिर अपने सांस्कृतिक उत्सवों, त्योहारों में उस तरह से शामिल नहीं हो पाते। इसके अलावा कृषि भूमियों का घटना, क्योंकि उत्तराखंड का अगर हम जिक्र करते हैं तो गढ़वाल और कुमाऊं में ज़्यादातर जो लोक संस्कृति है या लोक से जुड़ी हुई ज़्यादातर जो त्यौहार है वो एक तरह से कृषि से जुड़े हुए त्यौहार है। तो उनका घटना भी या कृषि के प्रति उदासीनता, कृषि भूमियों का बंजर होना या कृषि भूमियों पर बाँध परियोजना या तमाम और चीज़ लगने से उनका घट जाना भी सांस्कृतिक रूप से जो हमारा लोक साहित्य है या लोक, जो हमारा लोक जीवन है उसके जो गीत है उसको एक तरह से भूलते चले जा रहे हैं। तो इस वजह से लोक साहित्य के संरक्षण की आवश्यकता भी महसूस होती गई है। और अब दूसरा जो ये विषय है, इसमें दूसरा सवाल है संरक्षण की क्या चुनौतियाँ हैं। तो पहली बात तो ये है कि जैसे जैसे लोग आधुनिक होते जा रहे हैं, विकास की मुख्य धारा से जुड़ते चले जाते चले जाते हैं, वैसे वैसे जो लोक गायक है वो एक तरह से ख़त्म हो जाते हैं, मनोरंजन के दूसरे साधन हमारे बीच आ जाते हैं। तो लोक गायकों का अभाव है इसमें। जैसे उत्तराखंड में वीर गायन अब ख़त्म हो गया है, ऋतुरैण परंपरागत रूप से गाना ख़त्म हो गया है, भैलो गीत ख़त्म हो गया है, ऐसे बहुत सारे गीत है या जो गुड़ाई के गीत है वो गीत भी अब लगभग ख़त्म होने की कगार पर है। तो ऐसे बहुत सारे गीत अब ख़त्म हो रहे हैं और उनका बहुत जल्दी संरक्षण करना बहुत ज़रूरी है ताकि वो हमारी स्मृतियों के साथ साथ हमारे आने वाले समय के अध्ययन के लिए एक महत्वपूर्ण संसाधन के रूप में इस्तेमाल हो सके। और दूसरी जो चुनौती है वो ये है कि जब भी लोक साहित्य का संरक्षण के लिए, खासकर मौखिक परंपराओं के संरक्षण के लिए कोई शोधार्थी अपने शोध परिक्षेत्र में जाता है तो सबसे बड़ी चुनौती ये होती है कि जो लोक का जीवन है वह बहुत जल्दी एक विद्यार्थी को या अपने समूह से अदर जो और लोग होते हैं उनको स्वीकार करने में एक हिचकिचाहट महसूस करता है, खासकर महिलाओं के मसलों में, क्योंकि वो अपने गीतों को, अपनी कथाओं को, अपने संस्कृति को बिल्कुल एकांत में एक साथ बैठकर आपस में आपसदारी के साथ साझा करती है। तो उनकी झेप भी एक महत्वपूर्ण चुनौती है कि उस झेप से हम कैसे पार पाएँगे और कैसे उनसे हम उनके गीतों को निकलवा पाएँगे। और तीसरा जो चुनौती है वो है मान्यताएँ। माँ कई बार ऐसा होता है कि जैसे जागर हो गया या पूजा हो गया, विशेष जातें जो होती है, जो एक तरह से यात्रा है, यात्राएँ हैं या गीत है, उन गीतों को लेना धार्मिक रूप से मान्य नहीं है। कई बार उनके पुजारी, उनके जगरिए या उनको गाने वाले लोग ये बात कहते हैं कि आप फ़ोटो नहीं खींच सकते, आप इसको देख नहीं सकते, तो ये भी एक मुख्य चुनौती है, या आप इसको रिकॉर्ड नहीं कर सकते। तो इस चुनौती को भी एक मुख्य चुनौती के रूप में लोक संग्रहण में गिना जाता है। और इसके अलावा जो है, जो लोक गायन है या जो लोक कथाएँ, लोक का जितना भी जो मटेरियल है मौखिक परंपराओं का, वो एक विशेष क्रम और विशेष समय में एक तरह से आयोजित होते हैं, घटित होते हैं। जैसे रात को हो जाएँगे या बरसात में रोपनी गीत होंगे या हुड़की बॉल होगा या गुड़ौल गीत होंगे। तो ऐसे मौसम में शोधार्थियों का उन क्षेत्रों तक पहुंचना मुश्किल होता है। ये भी एक चुनौती लोक संग्रहण, लोक संग्रहण, संग्रहक को आती है लोक संग्रहण में। और यातायात वो दुर्गम रास्ते, कई बार ये भी दिक्कत आ जाती है कि यातायात, क्योंकि उत्तराखंड में बहुत दूर दराज के इलाकों में ही एक तरह से लोक संस्कृति और ये अब ज़िंदा है, तो वहाँ तक पहुँचने की जो चुनौतियाँ हैं वो अपनी तरह की चुनौतियाँ हैं। कई बार एक शोधार्थी के लिए वो भी एक तरह से मार्ग अवरुद्ध करती है। ये तो समस्याएँ हैं और चुनौतियाँ हैं। और इसके अलावा संग्रहणकर्ता जो होता है वह एक काफ़ी सजग व्यक्ति माना जाता है, खासकर लोक संग्रहक को। तो उसके लिए ख़ास औजारों की ज़रूरत होती है जब हम लोक संग्रहण करते हैं। तो उसको हम दो तरह से मानते हैं, एक तो आंतरिक साधन और दूसरा बाह्य साधन। आंतरिक साधन में जिसको हम मानते हैं गाँव के साथ, गाँव की जनता के साथ मिलना जुलना, सहानुभूति, अनुसंधान चातुरी, तथ्यों की परख, स्थानीय शब्दों का प्रयोग, ये सब एक तरह से उस शोधार्थी को आना चाहिए। और बाह्य साधन में आपका notebook, camera, pen, recording machine और अन्य भी जो भी अत्याधुनिक तकनीकी चीज़ें हैं वो भी जो है इसमें मानी जाती हैं। और इसके अलावा जो संग्रहक संकलनकर्ता होते हैं उनको कुछ विशेष उनसे कुछ विशेष अपेक्षा रहती है खासकर लोक संग्रहण में, और उनको उनकी ये विशेषता है, ये गुण है। जैसे विषय का ज्ञान, संग्रहकर्ता को हमेशा अपने मनो मनोमस्तिष्क में विषय प्रवेश को स्पष्ट, जो विषय प्रवेश है उसका एक स्पष्ट खाका होना बहुत ज़रूरी है। क्षेत्र की जानकारी और क्षेत्र में भी किस क्षेत्र विशेष तक पहुंचकर वह उपयुक्त स्थल, व्यक्ति और घटना से लोक साहित्य लोग को जुटा सके, ये एक तरह से उसकी विशेषता है। और दूसरी जिज्ञासा, किसी भी अनुसंधिस्त की का जिज्ञासु होना एक बहुत बड़ी आवश्यकता है, ताकि वह हमेशा घट रही चीज़ों के प्रति जिज्ञास जिज्ञासु रहे और नित नई नई चीज़ों को देखने की कोशिश करता रहे। उसके जो अवलोकन है वो बहुत गहरे होने बहुत ज़रूरी होते हैं। दूरदृष्टि, संकलनकर्ता अपने काम के साथ एक दूरदृष्टि ज़रूर रखता है, क्योंकि वो जिन गीतों का, जिन चीज़ों का लोक से संग्रहण कर रहा है, उसको आने वाले समय में वो एक ज्ञान के साधन के रूप में, समाज विज्ञानों के अध्ययन के रूप में, मानविकी के अध्ययन के रूप में एक तरह से महत्वपूर्ण संसाधन होंगे। और धैर्य, एक शोधार्थी में जो खासकर लोक संग्रहक है या लोक संग्रहण करता है, उसमें धैर्य का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तमाम तरह की चुनौतियाँ हैं, तमाम तरह के मान्यताएँ हैं, उनसे पार पाना और फिर एक दुर्गम इलाके तक जाना और लोक संग्रहण करना, उसके लिए उसको काफ़ी धैर्य माँगता है। उसके लिए मृदुभाषी होना बहुत ज़रूरी है। कई बार झुंझलाहट हो जाती है, मानवीय स्वभाव है, उससे मुक्त होना बहुत ज़रूरी है। और किसी भी विषम परिस्थितियों में स्थिति को सामान्य कर सकने और उसमें अपने काम और अपने विषय को लेकर के एक ख़ास किस्म का समन्वय करना बहुत ज़रूरी है। और ईमानदारी, ईमानदारी का मतलब खासकर लोक संग्रहकर्ता में यह है कि वह किसी आलस्य या प्रमा प्रमादवश जो है, जो जानकारियाँ हैं वो।
गलत न जुटाए और किसी भी तरह से जो तथ्य है उनकी चोरी न करे और या उनको, उनका एक तरह से भ्रम न फैलाए। ये एक ईमानदारी एक लोक संग्रहकर्ता की होनी बहुत ज़रूरी है। वस्तुनिष्ठता, संकलनकर्ता को पूर्वाग्रह से मुक्त होना चाहिए, यानी कि किसी की तरफदारी और तमाम तरह के जो भी पूर्वाग्रह है या किसी विशेष को महत्व देना, किसी विशेष को को निम्न दिखाना, ये सबसे उसे मुक्ति होना चाहिए और वो अपने विषय के प्रति निरपेक्ष भाव से लोक संग्रह लोक लोक का जो गीत या लोक की जो संपदा है उसका संग्रहण करें। और इसके अलावा निर्भीक, एक शोधार्थी को हमेशा निर्भीक होना भी बहुत ज़रूरी है। और किसी भी भौगोलिक परिस्थिति हो या या जो भी उसके सामने चुनौतियाँ हो, उस चुनौतियों को वो पार पा सके। इसके अलावा भ्रमणशील, व्यवहार कुशल, समयनिष्ठ और संघर्षशील, परिश्रमी, अध्यवसायी, ताकि वो अध्ययन कर सके, चीज़ों को एक दूसरे से जोड़ सके, ये होना भी एक शोधार्थी का बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आधुनिक तकनीक का जानकार, आधुनिक तकनीक का जानकार भी एक शोधार्थी को होना बहुत ज़रूरी है लोक संग्रहण में, ताकि वो अच्छी फोटोग्राफी कर सके, वीडियोग्राफी कर सके, टंकण और इंटरनेट ऑडियो वीडियोग्राफी आदि का एक बेहतरीन प्रयोग कर सकें। लेकिन संग्रहण के बतौर पर हालिया कुछ वर्षों में सोशल नेटवर्किंग साइट से भी लोगों ने संग्रहण किया है, खासकर लोक साहित्य को लेकर के उत्तराखंड में। तो वो एक तरह से एक तरह से मूल ज्ञान के बजाय वो एक तरह से ये माना जाएगा कि वो द्वितीय स्रोतों का ज्ञान है, जैसा कि द्वितीय स्रोतों का डेटा है, जैसा कि कई बार देखने को मिलता है। कई बार सोशल नेटवर्किंग साइट और उस पर जो भी चीज़ें आती है वह बहुत ज़मीनी तौर पे नहीं आती, सुनी सुनाई बातें आती है और उसे शोधार्थी अपने अपने किताबों में या अपने उस पर लिखते हैं, तो उसकी भी एक बार पड़ताल होनी ज़रूरी है। इससे कई बार कई बार गलत तथ्यों का आना और गलत तथ्यों को प्रचार मिलना भी संभव है। तो इधर लोक साहित्य के संग्रहण में हमने कई बार देखा है कि लोग लोग अपने फेसबुक में या अपने साइट्स पे लिखते हैं कि न्यौली क्या है या न्यौली लिखिए, तो फिर उसमें कई लोग न्यौली लिखते हैं, फिर उसी से लोग एक संग्रह बना देते हैं या उसी से लोग एक तरह से ये दावा करते हैं कि यही जो है मूल गीत है। तो ये कई बार एक लोक संग्रहकर्ता के लिए ख़तरनाक हो सकता है और ये भ्रम की स्थिति उत्पन्न कर सकता है। तो इसलिए मूल गायकों तक पहुंचना और उनको उनको रिकॉर्ड करना ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
और अंत में आते हैं हम लोक संग्रहकर्ताओं की समस्या का समाधान किस तरह से हो। तो सबसे पहला है कि क्षेत्र विशेष की परंपराओं का ज्ञान एक लोक संग्रहकर्ता को होना बहुत ज़रूरी है, जिसमें आस्था, विश्वास, खान पान, रीति रिवाज आदि बहुत ज़रूरी चीज़ है। किसी भी लोक संग्रहकर्ता को उस क्षेत्र विशेष का ये ज्ञान होना चाहिए, क्षेत्रीय भाषाओं का ज्ञान होना चाहिए, बहुभाषिकता, लोक बोलियों के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी होनी चाहिए, तादात्म्यीकरण का गुण होना चाहिए, ताकि लोगों से जुड़ना, उनसे निकट संबंध बनाना, उनकी सहानुभूति उन को समझना और संग्रहकर्ताओं को स्थानीय जनता के प्रति भी सहानुभूति रखनी चाहिए और निष्पक्ष वस्तुनिष्ठ होना चाहिए। भाषा के वैज्ञानिक अध्ययन को वो समझ सके ऐसा हो और ज़्यादातर जो लोक संग्रह करता होते हैं वो रिकॉर्डिंग माध्यम का प्रयोग करते हैं ताकि उनकी जो कठिन भाषा है उसको बाद में सुन के रिकॉर्ड किया जा सके। तो इकाई तीन लोक साहित्य संरक्षण की समस्या एवं समाधान, इकाई तीन उत्तराखंड का लोक साहित्य के अंतर्गत आज ये थी जानकारी। इसी के साथ बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार।